देखेगा जो हमारी exercise का 18 questions है उसमें है एक या आप व्यू दिया हुआ है 0-10α y2, 10α y2 0 और सिद्ध करना है I plus A is equal to I minus A cos alpha minus sin alpha, sin alpha, cos alpha और साथ में क्या है I जो है वो दो कोटी का तच समग आप व्यू है तो अब इसमें दोनों साइड हमें solve करने पड़ेंगी LHS भी solve करने पड़ेगी और RHS भी हमें solve करने पड़ेगी सबसे पहले हम LHS लेते हैं I plus A I की value हो जाती है हमारी 1001 और plus A की value रख देते हैं अब दोनों कम plus कर लेते हैं हमारी LHS जो है तैयार हो जाती है उसके बाद हम RHS पर आते हैं RHS की calculation थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी उससे simplify करने के लिए थोड़ा short करेंगे है अब RHS में देखेगा I minus A है cos alpha minus sin alpha sin alpha और cos alpha अब यह हमने RHS उठा लिए है I कमान देते हैं 1001 यह कमान देते हैं cos alpha का formula कोल देते हैं 1 minus 10 square alpha by 2 upon 1 plus 10 square alpha by 2 और sin alpha का formula कोल देते हैं 210 alpha by 2 upon 1 plus 10 square alpha by 2 यानि कि हमने अर्द कोड़ों में जो है अपने formula को कोल गया है अब इस तरह से जो हमारे expressions हैं यह जो terms हैं वो थोड़ी सी बड़ी हो जाती है तो इन्हें छोटा करने के लिए हम 10 alpha by 2 is equal to x रख देते हैं तो यह 0 हो जाएगा, minus x हो जाएगा, x हो जाएगा, 0 हो जाएगा यहाँ पर भी हम x रख देते हैं अब इन दोनों matrix को हम आपस में घटा देते हैं तो हमारे result तयार हो जाता है अब यहाँ देखेगा, इस वाली matrix में यहाँ denominator नहीं कि हर में 1 upon 1 plus x square है यहाँ भी 1 plus x square है और matrix में जब कोई चीज, matrix में जब कोई अदिस राशी गुणा करती है तो वो सभी पत के साथ गुणा करती है उसी परिकार साब इसे यह भी कह सकते हैं कि matrix में से अगर कुछ common यानि कि उभेनिश्ट लेना हो तो वो हर पत में से common आएगा तो यहाँ सम में से 1 plus x square हर की रूप में जो है बहार ले लेते हैं 1 upon 1 plus x square बहार आ जाता है अब यह हमारी एक अदिस राशी है 1 upon 1 plus x square उसे उठा करके सबसे पहले रख देते हैं चुकि यह गुणा कहीं भी रखी जा सकती है अदिस राशी की तो अब यहाँ दो मेट्रिक्स बसती है इन दोनों की multiply कर लेते हैं और इन्हें solve कर लेते हैं multiply करने का तरीका वो ही है पहला row पहला column इंटू पहला row दूसरा column फिर दूसरा row इंटू पहला column और दूसरा row इंटू दूसरा column दोनों के multiply करके हमारे पास value तैयार हो जाती है multiply करने के बाद जब value हमारे पास बनती है multiply करने के बाद हमारे पास ये value बन जाती है तो हमें पास ये बचता आता है one plus x square यहां से minus का x पॉमा ले लेंगे यहां से plus का x पॉमा ले लेंगे और यह तो SZT जैसा का ऐसा ही रहेगा और जब यह 1 upon 1 plus x square अंदर जाएगा तो हर पत के साथ यह multiply करेगा यानि कि अब यह भी कह सकते हैं कि 1 plus x square साब हर पत को भाथ करते चलेंगे आप यहाँ पर 1 बज़ जाएगा minus x बज़ जाएगा, x बज़ जाएगा तीन 30,000 रुपए है वो रखता है और उसे जो है दो प्रकार के बांड में पैसो को निवेश करना है कुछ पैसे उसे पहले बांड में लगाने है कुछ पैसे जो है उसे दूसरे बांड में लगाने है और आपको बताना है कि वो किस बांड में परिभाशित करेंगे क्योंकि हमसे कहा गया है कि आप भी को गुड़नपल से आप इस कुश्चन को कीजिएगा अब जो दो बॉर्ण है उनमें से पहले में 5% का भी आज़ है और दूसरे में 7% का भी आज़ है अब दो बॉर्ण में उसे राशी निवेश करनी है और जबकि 30,000 रूपे हमारे पास खुल राशी है तो दीखेगा हम सबसे पहले यह मानते हैं कि माना व्यापारी पहले बॉर्ण में एक्स रूपे लगाता है दूसरे में 30,000-1 लगाता है माना व्यापारी पिर्थम बॉंड में X रूपे तता दूसरे बॉंड में 3000-X रूपे निवेश करता है फिर हम आप क्या क्या होता है अब जब आप व्यू की गुणा होती है तो हम पंक्ती की गुणा जो है वो इस्तम से करते हैं पंक्ति गुणा स्वाब रूप में होगा अब यह स्टूडेंटिट्स की अपनी मर्जी होती है किसे वह पंक्ति-ाब-ीउ मान करके चलता है किसे वह लिए ना मैंना निवेश किये गए रूपे को पंक्ती आप्वियू तथा ब्याज के प्रतिशत को इस्तम आप्वियू से प्रतिशत करते हैं तो जो निवेश किये गए रूपे हैं जो कि पहले वाले बॉंड में हमने X रूपे लगाए हैं दूसरे वाले बॉंड में हमने 3000-X रूपे लगाए हैं इन्हें हम पंक्ती आप्वियू से प्रतिशत कर रहे हैं प्रतिशत को जो हम इस्तम आप्वियू से प्रतिशत करते हैं तो माना ए मान लेते हैं निवेश राशी का आप्वियू हो जाता है X आ जाता है 30,000-X हो जाता है और ब्याज की जो दर्य दे रखी है वो 5% और 7% दे रखी है B जो है वो ब्याज का प्रतिशत अभी हो जाता है 5% और 7% तो परसेंट के लिए बटे में 100 डाल देते हैं 5 बटे 100 और 7 बटे 100 अब उसने दिया है कि कुल ब्याज जो है वो 18 रुपे प्राप्त होता है अब जब दोनों आभी का गुणन फल करेंगे पंक्ती इंटू इस्तंब करेंगे तो आपके कुल ब्याज की राशी प्राप्त हो जाएगी अब वो हमसे कहता है कि कुल ब्याज जो है वह आठारश रुपे पर राप्त होता है तो यहां पर A-B कमान अठारश हो जाएगा अभी देखेगा A कमान लग लगदा गया है R B कमान लग लग दिया है अब इन दोनु को गुणा करके इन दोने को सॉल कर लेगा अब इन दोन को गुणा करके हम solve कर रहा है अब दीख लिजेगा इन दोनों की multiply करके X की value 15,000 आ जाती है तो हमने पहली वाली जो bond था उसमें 15,000 X रुपे लगाए थे दूसरे वाले bond में 30,000-X लगाए थे तो इस प्रकार से X का मान भी 15,000 आ जाता है 30,000-X का मान भी 15,000 आ जाता है तो इस प्रकार हमसे हमारे result प्राप्त होता है कि दोनों राश्यों में आपको 15,000 रुपे निकालने है और जो B पार्ट है आप स्यम कर सकते हैं चुकि वो ये पार्ट की तरह से उसमे 21,000 रुपे भी आज का मान देना है तो A B का मान जैसे भी 15,000 रुपे लिया गया था आप उसकी जग़े उठा करके 21,000 रुपे रख देंगे आपका result प्राप्त हो जाएगा इसी प्रकार से बीस्वा कुष्चन है बीस्वा कुष्चन में कहा गया है कि पुस्तक की दुकान में 10 दर्जन रसायन विज्ञान की किताब है 8 दर्जन बहुती विज्ञान की किताब है 10 दर्जन अर्शाज की पुस्तक है तो दर्जन में मान दे रखे हैं तो इनमें 12 से मल्टिप्लाई कर लेते हैं तो हमारी पुस्तकों की संख्या आ जाएगी, अर्थात इन पुस्तकों की संख्या 10 गुणा 1220 हो जाएगा, और 8 गुणा 1296 हो जाएगा, और 10 गुणा 1220 हो जाएगा, फिर उन्होंने पुस्तकों का मुल्य दे रखा है, प्रती पुस्तक का मुल्य है, तो इसलिए हमने पहले जो पुस्तकों की संख्या निकाल ली है फिर उन्होंने वो कहते हैं इन पुस्तकों विक्रमुल्य प्रती पुस्तक रुपे 80, रुपे 60 रुपे 40 है यानि कि रसायन विज्ञान के आप एक पुस्तक बेचेंगे तो 80 रुपे की होगी बहुती विज्ञान की पुस्तक 60 रुपे की बिकेगी और जो 80 की पुस्तक है वो 40 रुपे की बिकेगी तो अब हम ये मान लेते हैं पुस्तकों की संख्या को पंक्तियाब्व्यू से और विक्रमुल्य को इस्तंभाब्व्यू से प्रदर्शित करते हैं अब यह हमारा पंक्तियाब भी हो जाता है यह हमारा इस्तमाद भी हो जाता है वो कहता है इनी सभी पुस्तकों को बेचने से कितनी राशी प्राप्त होगी तो दोनों आप यूगा हम गुलन फल करके अपना उत्तर प्राप्त कर लेते हैं इनकी बिगरी से प्राप्त राशी तो यानि कि इन पुस्तवों को जो बेचेंगे आप उनसे जो है आपको 2160 रुपे जो है वो प्राप्त हो जाएंगे अब कुश्टन नंबर 21 और 22 जो हमारे objective कुश्टन है उनके लिए हमें डेटा दिया गया है और दो कुश्टन के आंसर हमें देने हैं एक 21 का आंसर देना है और एक 22 का आंसर देना है तो हमें पांच आप वीउ है जिनकी कोटी हमें दी गई है हमें दी रखा है inya, सबसुघ क्यों सिर्व में कुष्चन, दोनों कोष्चन के उपर दी रखा आप यू X की कोटी दो गुणा है Y की कोटी 3 गुणा के है Z की कोटी 2 गुणा P है W की कोटी N गुणा 3 है P की कोटी P गुणा के है 21 कोश्चन में कहा गया है कि P Y प्लस W Y अगर परिभाशित है P Y प्लस W Y परिभाशित है तो नीचे दिये गए चार विकल्पों में से कौन सा विकल्प जो है वो सही होना चाहिए अब P Y प्लस W Y है तो वित्रंडिया मुल्टा करके लगा देते हैं तो Y बहार आ जाएगा तो यहां P P Lस W इंटू Y को परिभाशित करना है तो यानि कि P P Lस W इंटू Y को अगर परिभाशित करना है तो नीचे दिये गए चार विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही होना चाहिए सबसे पहला आप ब्रैकेट को देखेगा ब्रैकेट में P P Lस W है ब्रैकिट में क्या है P plus W अब आप यहाँ पर नियम लगाएंगे P plus W के लिए आप व्यू का आप नियम लगाएंगे कि जो आप व्यू है दो आप व्यू को अगर जोड़ा जाना है तो उनकी कोटी आपस में समान होने चाहिए तो सबसे पहला हम यह लिखते हैं P plus W के लिए आप व्यू की कोटी समान होनी चाहिए तो P की कोटी हमारे पास P cross K ह है र जोड़ा पास में बराबर हो चुके हैं तो आप व्यू को जब जोड़ते हैं तो उनकी कोटी पर कोई प्रभाब नहीं पड़ता है वही उनकी कोटी रहती है तो P plus W की जो कोटी होगी वो P x K कह दीजिएगा या N x 3 कह दीजिएगा अब P plus W into Y को अगर परिवासित करना है तो P plus W वाला आप व्यू पहले रखा हुआ है और Y वाला आप व्यू जो है वो बाद में रखा गया है और हमें पता है कि दो आप व्यू का गुलनफल तब परिवासित होत है तो हमने नियम लगा दिया है P plus W के इस्तंभो की संख्या इस इगल टू Y के पंक्तियों की संख्या अब P plus W के इस्तंभ यहां से तीन आ जाते है और Y के पंक्तियों की संख्या जो है यहां से Y में देखे पंक्तियों की संख्या यहां पर तीन है तो तीन आ जाती है तीन इकल टू तीन है यह सत्य यह निकी गुडन फल्ब से हमें कोई नया नियम प्राप नहीं होता है सर्व सत्य नियम आ रहा है तीन बरावर तीन क्या रहा है तो इस तरह से यह हमारा option सही हो जाएगा P जीकल टू N और K जीकल टू 3 यह हमारा A option है और A option जो हमारा सही हो जाता है फिर 22 question में 22 question में कहता है यदि N बरावर P हो तो आप व्यू 7x-5z की कोटी ग्याद करनी है तो यहां भी 4 option दिए गए है objective में 7x-5z की कोटी अब देखेगा 7x है तो आप व्यू की जब अदिस राशी से गुणा करते हैं उसकी कोटी पर कोई प्रभाब नहीं पड़ता तो यानिकी x की कोटी या 7x की कोटी एक ही बात है उसी इत्पर रिकार से 5z अगर है तो 5 की जब z से multiply करेंगे तो आप व्यू की कोटी पर कोई फ्रभाब नहीं पड़ेगा अब फिर जब दो हमें पता है कि दो आप व्यू जब हम घटाते हैं या प्लेस करते है तो उनकी आप व्यू को कोटी के मान में कोई परिवरतन नहीं होता है और जलोरी शर्त होती है आवश्यक नियम होता है कि दोनों की गोटी समान होनी चाहिए तो 7x-z8 की जो कोटी होगी वो 2xn कहें लिजेगा 2xp कहें लिजेगा ये दोनों आपस में बरावर होंगे क्योंकि हमें दे रखा है सबसे सुरू में ही p बरावर n तो 2xnb option है 2xpb option है लेकिन 2xp 4 option में से कोई सा नहीं है 2xn जो है आपका b option है इस प्रकार से b option जो है आपका सही हो जाता है और इस प्रकार इस exercise के आप बचे हुए question सरलता से कर सकते हैं उसमें कोई आपको problem नहीं होगी